चलो आज ट्रिगोनोमेट्री में शुरू करते हैं trigonometric ratios फॉर या फिर of multiple and sub multiple angles. ठीक है, trigonometric ratios of multiple and sub multiple angle. अब ये multiple and sub multiple angle के trigonometric ratios माना, जैसे कि sine two A cos two A, ठीक है, या sine three A cos three A, या फिर साइन ए बाई टू, ठीक है। ये आ, सारी फॉर्म, ये सारे फॉर्मूलेज मैं आपको पहले बता देता हूँ, फिर इसमें आपको क्या क्वेश्चंस मिलेंगे और उसको क्या करना, कैसे करना होगा। एक ही फॉर्मूले पे बेस्ड आपको अलग अलग टाइप के क्वेश्चंस आ सकते हैं, तो हर टाइप का क्वेश्चन हम कवर करेंगे। आ, सबसे पहले देखिए इसमें फॉर्मूला है sine twice of A is two sine A cos of A, ठीक, sine two S two sine A cos A. अच्छा, इसी तरीके से कॉस टू ए, अब देखिए ये थोड़ा सा आ, इसमें मल्टीपल फॉर्मूलेज हैं। सबसे पहले है cos square A minus sine square A, पहला फॉर्मूला। दूसरा फॉर्मूला है इसका two cos square A minus one. तीसरा है one minus two sine square A, ठीक है। तो इस कॉस टू ए के ये तीन फॉर्मूले मेरे पास। अब क्वेश्चन को देख के मुझे आइडेंटिफाई करना होता है कौन सा फॉर्मूला लगाना है मुझे, वो भी मैं आपको समझाऊंगा। प्लस आ, आ, ये आप जैसे जैसे क्वेश्चंस प्रैक्टिस करोगे आपको वो, आपकी वो स्किल डेवलप होगी कि आपको समझ में आएगा कि कहाँ पे ये फॉर्मूला लगना है, कहाँ पे ये फॉर्मूला लगना है, ठीक है। अच्छा, फिर इसके बाद आ गया tan, tan twice of A is two tan A upon one minus tan square A. अभी देखो यहाँ पे जो फॉर्मूलेज आपको बताए हैं इसमें ज़रूरी नहीं है फॉर्मूला एज इट इज़ लगाना है। यहाँ पे इलेवेंथ में और ऑनवर्ड्स आपको जो है फॉर्मूलोज के फॉर्मूले जो हैं इनके साथ फ्लेक्सिबल होना पड़ेगा। अ, ऐसा नहीं है कि मुझे फॉर्मूला इस फॉर्मेट में दिया है तो क्वेश्चन में मैं उसी फॉर्मेट में अप्लाई करूँ, उसको हम आगे पीछे करके कोई मॉडिफाई करके भी अप्लाई कर सकते हैं। जैसे कि अम, अभी कॉस टू ए हमारे पास है two cos square A minus one, ठीक है। मैं इसको लाइक इस वन को यहाँ शिफ्ट करता हूँ तो ये हो जाएगा one plus cos two A, ये बन जाएगा। तो ज़रूरी नहीं है मैं इस फॉर्मूले को ऐसे यूज़ करूँ, कई जगह आपको ये फॉर्मूला यूज़ करना पड़ेगा, या फिर मैं इस टू को भी यहाँ शिफ्ट कर देता हूँ तो ये हो जाएगा one plus cos two A हो सकता है मुझे ये फॉर्मूला यूज़ करना पड़े क्वेश्चन में। अब ये मुझे देखना है क्वेश्चन में कॉस टू ए है या फिर क्वेश्चन आपको इस फॉर्मेट में दिया है, या फिर क्वेश्चन आपको one plus cos two A के फॉर्मेट में दिया हुआ है, या फिर क्वेश्चन में सिर्फ कॉस स्क्वायर ए है। कॉस स्क्वायर ए मिलता है अगर क्वेश्चन में तो हो सकता है मुझे ये फॉर्मूला अप्लाई करना पड़े, ठीक है, या फिर कॉस टू ए दिया है तो ऐसे करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये मुझे जो है जज करना पड़ता है। फिर जैसे इसमें एक और ये हमने देख लिया, ये भी फॉर्मूला है, ये भी फॉर्मूला है, ये भी फॉर्मूला है, ठीक है, एक ही फॉर्मूला है। जिस जैसे कि टेंथ में आपने किया होगा like sine square A plus cos square A या फिर sine square theta plus cos square theta is one. हमने इस फॉर्मूले को हमेशा या इस आइडेंटिटी को हमेशा ऐसे ही अप्लाई नहीं किया है, कई बार हमने इसको ऐसे भी अप्लाई किया, one minus sine square is cos square किया है, या फिर one minus cos square is sine square किया है ना। मतलब ये एक ही आइडेंटिटी से बेसिकली तीन आइडेंटिटी टोटल है ना, दो और डिराइव हो रहे हैं तो टोटल तीन तीन फॉर्मूले हैं इसमें। ऐसे ही ये एक ही फॉर्मूले में देखो, एक formula number one, formula number two, formula number three, ये हो गया। अब इसी तरह से कॉस टू ए होता है one minus two sine square A, है ना। तो मैं इसको यहाँ शिफ्ट करता हूँ, इसको यहाँ शिफ्ट करता हूँ, तो ये हो जाएगा टू साइन स्क्वायर ए। तो एक फॉर्मूला ये बन गया। टू को शिफ्ट करता हूँ तो एक फॉर्मूला ये भी बन गया, ठीक है। तो बेसिकली तीन फॉर्मूले यहाँ हो गए, तीन फॉर्मूले यहाँ हो गए। अब क्वेश्चन के अकॉर्डिंगली मुझे ये फॉर्मूले जो है अप्लाई करने पड़ेंगे। यहाँ तक समझ में आया? दो फॉर्मूले और हैं हमारे पास, like sine two A, sine और tan, two tan A upon one plus tan square A. अब देखिए इसमें बहुत लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, टेन टू ए का फॉर्मूला है ये, ऐसे बोल देते हैं ना। टेन टू ए क्या है, two tan A one minus tan square A है। तो ये कंफ्यूजन ना हो, देखो जब टेन और टेन की बात हो रही है तो माइनस, लेकिन जब साइन और टेन की बात हो रही है तो प्लस, ठीक। अच्छा, इसके बाद कई बार होता है कि भाई साइन में हम टेन वाला फॉर्मूला लगाएं या वो जो पीछे sine two sine A cos A वाला फॉर्मूला वो लगाएं। तो ये क्वेश्चन में देखना है आपको, क्वेश्चन में टेन का फॉर्मेट दिया या साइन और कॉस का फॉर्मेट दिया है, ठीक है। अच्छा, फिर साइन और टेन जैसे हमने देखा साइन और टेन के बीच में रिलेशन, ऐसे ही कॉस ट्वाइस ऑफ ए और टेन के बीच में रिलेशन, कॉस टू ए होता है one minus tan square A और one plus tan square A, ये कॉस टू ए का फॉर्मूला हो गया। अब देखो इसमें जैसे ये फॉर्मूले हमें क्या करना है, हमें समझना है, ठीक है, ताकि आप इस फॉर्मूले को आप क्या कर सकते हो, अपने एंड पे अपने हिसाब से हाँ, क्वेश्चन के अकॉर्डिंग डिराइव कर सकते हो। जैसे कि अभी मैं आपको बताता हूँ, साइन टू ए हमें क्या दिया हुआ है, two sine A cos A, ठीक। तो साइन ए का फॉर्मूला हम डिराइव करते हैं। अब देखो साइन ए को हमने क्या लिखा, sine two times A by two. अगर ऐसे लिखें तो कोई दिक्कत है, टू एंड टू कैंसिल, वापस साइन ए ही मुझे मिलेगा। अब मैंने इस ए बाई टू को थीटा मान लिया, जैसे कि यहाँ पे साइन टू थीटा था, मान लीजिए ये साइन टू थीटा है, ये थीटा है, ये थीटा है। इसको अगर मैं थीटा मानता हूँ तो साइन टू थीटा क्या होता है, two sine theta and cos theta. तो ये हो गया सब मल्टीपल एंगल। तो साइन, ये साइन का फॉर्मूला हाफ के फॉर्म में है। ये भी एक इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है जो हमें क्वेश्चंस में कई जगह पे यूज़ करना पड़ेगा। लेकिन ये क्या किया मैंने, मुझे अगर वो एक फॉर्मूला याद है साइन टू थीटा का, two sine theta cos theta, उसी से मैंने इसको डिराइव कर लिया है ना। या फिर मुझे मालूम है sine two theta is two sine theta cos theta, तो इसका मतलब साइन ए होना चाहिए two sine A by two. Basically समझना है आपको कि यहाँ पे अगर डबल है तो यहाँ पे उसका हाफ है, यहाँ पे उसका हाफ है, तो ये अगर टू थीटा है तो वो टू थीटा का हाफ यानी थीटा। तो यहाँ पे अगर ए है तो यहाँ पे ए का हाफ यानी ए बाई टू। अगर यहाँ पे मुझे साइन थ्री ए दिया होता और मुझे इसे हाफ एंगल में करना है अगर, तो मैं इसको two sine three A by two cos three A by two, हालांकि थ्री ए का एक दूसरा फॉर्मूला है, वो आगे हम चल के समझेंगे जब उसके क्वेश्चन करेंगे, लेकिन इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो। ये चीज़ आपको समझनी है क्योंकि क्वेश्चंस में यही स्किल मेरे काम में आने वाली है। आई बात समझ में? तो जैसे हमने साइन का हाफ एंगल निकाला, ऐसे ही आप देखिए कॉस टू ए क्या होता है, मान लीजिए cos square A minus sine square A. मैं इसका हाफ एंगल कैसे बनाऊंगा, इस टू ए को मैं यहाँ ए लिखता हूँ, मैंने इसको हाफ किया तो यहाँ पे भी मुझे क्या करना है, सिर्फ हाफ करना और कुछ नहीं करना। तो ये हो जाएगा cos square A by two and minus sine square A by two, ठीक है। अगर मैं बोलता हूँ कॉस टू ए होता है two cos square A minus one, तो कॉस ए क्या बन जाएगा, two cos square A by two minus one. अगर मैं बोलता हूँ कॉस टू ए होता है one minus two sine square A, तो फिर कॉस ए को मैं क्या लिखूँगा, one minus two sine square A by two, है ना। सिर्फ मैं हाफ कर रहा हूँ और कुछ नहीं कर रहा हूँ। हाफ कर रहे हो तो यहाँ ब्रैकेट ज़रूर लगाना, नहीं तो कई बार कंफ्यूजन हो जाता है। बहुत लोग क्या करते हैं, इस टू को इस टू को कैंसिल कर देते हैं, ठीक है। तो ये गलती मेरे से नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो ये हमने देख लिया। अब ऐसे ही जैसे कि, अ, one plus cos A is equal to two cos square A by two, ठीक है ना। ऐसे ही one minus cos A is two sine square A by two, ऐसे लिख सकते हो, ठीक है। और फिर टेन, टेन के लिए भी हम लिख सकते हैं tan A is two tan A by two, one minus tan square A by two, ठीक। अच्छा, साइन ए को हम लिख सकते हैं two tan A by two and one plus tan, और ऐसे ही कॉस, ठीक है। मैं ब्रैकेट नहीं लगा रहा हूँ, आप लोग ब्रैकेट लगा लीजिए। चलो मैं भी लगा देता हूँ, है ना, कंफ्यूजन नहीं रहेगा। तो ये फॉर्मूलेज हैं, ठीक है। फॉर्मूले का तो कॉन्सेप्ट समझ में आ गया है ना। तो अब हम देखते हैं इसमें क्वेश्चंस आपको किस टाइप के मिलेंगे। चलिए अब हम देखते हैं, ये, अ, टाइप वन क्वेश्चन है, ठीक है, अ, multiple and submultiple, अ, फॉर्मूलेज पे बेस्ड। अब देखिए आपको ये जो है इसके इक्वल प्रूव करना है। तो ऐसे क्वेश्चंस में आपको क्या करना है कि मुझे सीधा-सीधा फॉर्मूला लगाना है और क्वेश्चन को सॉल्व करना है, मेरा आंसर अपने आप आएगा मोस्ट ऑफ द टाइम, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे मुझे क्या करना है कि दोनों में जो मो-, मोर कॉम्प्लिकेटेड पार्ट है मैं उसको चूज़ करूँगा, ठीक है। सिंपल सा हिसाब है, मुझे ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड ये लग रहा है, ये जो है एकदम सिंपल लग रहा है, एक सिंगल, अ, आइडेंट, अ, सिंगल जो है यहाँ पे रेशो है। यहाँ पे देखिए बहुत सारी चीज़ें हैं, तो मैं क्या करूँगा, मोर कॉम्प्लेक्स पार्ट को जो है सॉल्व करके सिंपल पार्ट लेके आऊँगा। आप यहाँ से इसको प्रूव कर सकते हो ऐसे, लेकिन उसके लिए बहुत प्रैक्टिस और बहुत स्किल है ना, अच्छी प्रैक्टिस चाहिए तो आप कर सकते हो। अ, अभी हम क्या करेंगे, the easier way, left hand side क्या कहता है, sine two theta and let's say one plus cos two theta, ये मुझे दिया हुआ है। अब मुझे जहाँ पे जो फॉर्मूला समझ में आ रहा है मैं वो फॉर्मूला लगा दूंगा, like sine twice of theta is two sine theta cos theta, वन एज इट इज़ रहने देते हैं, प्लस एज इट इज़ रहने देते हैं कॉस टू थीटा। अब यहाँ पे आ, मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि मैं कौन सा फॉर्मूला लगाऊं, क्योंकि कॉस में मेरे पास तीन फॉर्मूले हैं। कंफ्यूजन। अब उस कंफ्यूजन को दूर करने के लिए आप क्या कीजिए, जितने भी फॉर्मूले आपको बताए जा रहे हैं, ठीक है, ट्रिगोनोमेट्री में, आप उसकी एक शीट बना के रख लीजिए, ठीक। अच्छा, वो शीट बना के अब आप क्या कीजिए, जब भी क्वेश्चन करते हैं ना उस शीट को आप रेफर कीजिए। जैसे कॉस टू थीटा मेरे पास cos square theta minus sine square theta, एक फॉर्मूला ये है, दूसरा है two cos square theta minus one, तीसरा है one minus two sine square theta, ठीक। तीन फॉर्मूले मेरे पास। अब मुझे कंफ्यूजन है मैं कौन सा फॉर्मूला लगाऊं, right. Hmm formula number one, formula number two, formula number three. मेरे पास फॉर्मूला नंबर वन है, फॉर्मूला नंबर टू है, फॉर्मूला नंबर थ्री है, कौन सा फॉर्मूला लगाना है, कोई आइडिया? टू, अच्छा सेकंड, तीसरा क्यों नहीं, पहला क्यों नहीं?
वन से वन कट जाएगा और cos square theta cos
ओके वेरी गुड। हाँ, क्योंकि इस दूसरे फॉर्मूले में क्या हो रहा है कि वन से वन है ना, वहाँ पे माइनस वन है और यहाँ पे मुझे प्लस वन दिया हुआ है, तो वन से वन कैंसिल हो जाएगा, ठीक है, तो मेरे पास अकेला कॉस स्क्वायर थीटा बचेगा, थोड़ा सिंपल हो जाएगा। अगर मैं इस, अगर आपको वैसे भी नहीं समझ में आ रहा है, देखिए अगर इसको मेंटली हम नहीं कर पा रहे हैं तो आप यहाँ पे प्रैक्टिकली लिख के देखिए, cos square theta minus sine square theta, बात बनी नहीं बनी? ये फॉर्मूला नहीं लगा सकते? हाँ नहीं लगा सकते हैं, ऐसा नहीं है। ये जो प्लस कॉस स्क्वायर थीटा है ना, उसको इधर लिख लो और इसको इधर लिख लो, जगह बदल दो ना। नहीं कर सकते? कर सकते हैं। अच्छा, one minus sine square theta क्या होता है? टेंथ क्लास के बच्चे बता सकते हैं, कॉस स्क्वायर थीटा होता है। अच्छा, तो इसको हम क्या लिखेंगे, टू साइन स्क्वायर थीटा तो ऊपर है, अच्छा नीचे हमारे पास कॉस स्क्वायर थीटा है और one minus sine square theta cos square theta होता है, ये हमें मालूम है। तो मैं इसको cos square theta plus cos square theta लिख सकता हूँ। कॉस स्क्वायर प्लस कॉस स्क्वायर हो जाएगा two sine square theta, sorry two sine theta cos theta था न्यूमरेटर में, मैंने साइन स्क्वायर थीटा लिख दिया, two sine theta cos theta और नीचे आ गया two cos square theta. Two से टू गया, कॉस स्क्वायर से एक कॉस चला गया, ठीक है, तो मेरे पास बच गया sine theta by cos theta. Sine by cos क्या होता है, टेन, तो मैंने इसको लिख लिया टेन थीटा। यही मुझे प्रूव करना था, यही मुझे प्रूव करना था। अच्छा, अब देखिए जो आपने बोला वो गलत नहीं था कि मुझे फॉर्मूला नंबर टू लगाना है। इनफैक्ट अगर मैं फॉर्मूला नंबर टू लगाता मेरा आंसर आ जाता और जल्दी आता। यहाँ पे क्या हुआ कि एक दो स्टेप्स बढ़ गए और कुछ नहीं हुआ। आंसर नहीं आया, आंसर आ गया, आंसर आया बट एक दो स्टेप्स बढ़ गए। लेकिन अगर मैं वो फॉर्मूला लगाता, चलिए देखते हैं, ठीक है ना। अभी हमने कौन सा फॉर्मूला लगाया था, फॉर्मूला नंबर वन। चलिए इसकी कहानी खत्म। हाँ, इससे मेरा आंसर आ रहा है, है ना, बस थोड़ा सा आगे पीछे करना पड़ा, लेकिन आ गया आंसर। अब यहाँ पे क्या करते हैं, ये तो स्ट्रेट फॉरवर्ड एक ही फॉर्मूला है, इस वन को हम साइड में छोड़ देते हैं, कॉस टू थीटा। कौन सा फॉर्मूला लगाएँ, दूसरा। चलिए, जैसे कि आपने बोला था, ये आ गया। अब देखिए वन से वन कैंसिल हो गया, यानी नीचे सिर्फ टू कॉस स्क्वायर थीटा बचा। तो यहाँ पे क्या मेरे स्टेप्स बच गए, जो दो तीन स्टेप मैंने एक्स्ट्रा किए थे ना, वो स्टेप्स बच गए। तो साइन अपॉन कॉस मुझे सीधा सीधा टैन मिल गया, ठीक। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि मुझे यही फॉर्मूला हर बार लगाना है, मैं ये फॉर्मूला भी लगाता तो मेरा आंसर आता, लेकिन मुझे थोड़ा सा मॉडिफिकेशन करना पड़ता। बात तो समझ में आई है ना। दो फॉर्मूले सेट हो रहे हैं इसमें, ये तीसरा फॉर्मूला लगाते तो क्या आंसर आता, आ जाता। हाँ चलो देखते हैं कि अगर हम तीसरा फॉर्मूला लगाते हैं तो क्या उसमें आंसर आता या नहीं आता। तो two sine theta cos theta, ये वन पहले से है, plus one minus two sine square theta, क्या किया जाए।
टू कॉमन
अच्छा ये वन और वन हम जोड़ सकते हैं, हम्म, चलो जोड़ लेते हैं। Two sine theta cos theta, नीचे हमने वन प्लस वन टू कर लिया और two sine square theta, sorry minus है ना, ये है हमारे पास, ठीक है ना। वन प्लस वन हो गया two, minus two sine square theta था हमारे पास। तो अब हमने क्या किया, नेक्स्ट स्टेप में न्यूमरेटर में तो two sine theta cos theta है, डिनोमिनेटर में मैंने क्या किया, टू कॉमन ले लिया, और तो कुछ समझ में आ नहीं रहा है इधर, टू कॉमन ले लेते हैं, ठीक है। तो ब्रैकेट में क्या बच गया, one minus sine square theta बच गया ना। इसको हम फर्दर टू से टू कैंसिल, मुझे साइन थीटा कॉस थीटा मिला और नीचे मिल रहा है one minus sine square. Tenth class के बच्चे भी बता सकते हैं वन माइनस साइन स्क्वायर क्या होता है, कॉस स्क्वायर थीटा होता है, है ना। कॉस स्क्वायर थीटा, तो स्क्वायर से ये कॉस कट गया, sine theta by cos theta बचा, जिसको हमने क्या लिख लिया, टैन थीटा।
टेन
आंसर तो इससे भी आ रहा है, तीनों से ही आ रहा है, है ना। तो देखिए फॉर्मूले की शीट मैंने अपने सामने रखी। सबसे पहले तो मैंने आइडेंटिफाई किया, मेरे दिमाग में फ्लैश हुआ कि क्योंकि यहाँ पे वन प्लस है, अगर मैं कॉस टू थीटा की जगह ये फॉर्मूला लगाता हूँ तो मेरा आंसर आएगा, क्योंकि वन और वन आपस में कैंसिल हो जाएँगे, है ना। ये बहुत अच्छा लॉजिक था और इनफैक्ट उससे आंसर आया भी, और that was the shortest method, है ना। मतलब जब हमने ये सेकेंड फॉर्मूला लगाया था तो मेरा जो आंसर आया था वो सबसे जल्दी आया था, है ना। इन दोनों फॉर्मूले लगाने से मेरा आंसर आया, लेकिन हाँ एक दो स्टेप मुझे और करने पड़े, ठीक है ना। तो फॉर्मूले तीनों ठीक है, मैं फॉर्मूले तीनों लगा सकता हूँ, लेकिन हाँ शॉर्टेस्ट फॉर्मूला ये है। तो ये जो है आपको प्रैक्टिस करके ना ये स्किल, जैसे कि आपने लॉजिक लगाया कि भाई ये कैंसिल हो रहा है, या फिर अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है इनिशियली कैसे करना है, तो आप क्या करो कि फॉर्मूले की शीट रखो और सारे जितने फॉर्मूले हैं ना, जैसे तीन फॉर्मूले, आप फॉर्मूला नंबर वन ट्राई करो, फॉर्मूला नंबर टू ट्राई करो, फॉर्मूला नंबर थ्री ट्राई करो, ठीक है। ऐसे करते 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 फिर आपको अपने आप आइडिया लगने लगेगा, इस फॉर्मूले से जल्दी आएगा, इससे जल्दी नहीं आएगा, या इससे जल्दी नहीं आएगा, व्हाटएवर, ठीक है। बात समझ में आई। चलिए ये नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब ये आपको प्रूव करना है क्या, one plus sine theta minus cos theta and one plus sine theta plus cos theta is equal to tan theta by two, ये प्रूव करना है। अब दोबारा क्या करेंगे, अब वही तरीका, अब फॉर्मूले की लिस्ट अपने पास रखिए साइड में और देखिए कौन सा फॉर्मूला कहाँ पे अप्लाई हो रहा है। मोर ओवर हम शुरुआत करेंगे मोर कॉम्प्लेक्स पार्ट से, जैसे इन दोनों में लेफ्ट और राइट साइड में मेरे पास ये जो लेफ्ट साइड है ये ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है, ठीक है। तो मैं पहले इसको सॉल्व करूँगा। लेफ्ट हैंड साइड मेरे पास one plus sine theta minus cos theta है and one plus sine theta plus cos theta है। अब क्या किया जा सकता है यहाँ पे, तो मुझे क्या करना होता है क्वेश्चन में ना देखना होता है कि फॉर्मूला कहीं पे लग रहा है या फॉर्मूला मुझे ढूंढना होता है रादर। अभी देखिए यहाँ पे ये जो साइन थीटा है ना, इसमें फॉर्मूला लगाया जा सकता है, कौन सा, हाफ एंगल वाला है ना। हाफ एंगल वाला फॉर्मूला क्या कहता है, sine theta is twice of sine theta by two cos of theta by two, यही है। अच्छा कॉस थीटा, अब देखिए जैसे कि मैंने आपको बताया था कॉस के फॉर्मूले जो है ना हम अलग-अलग तरीके से लगा सकते हैं। यहाँ पे देखो ये साइन का तो फॉर्मूला है, मैं अगर इसमें ये वन और कॉस को एक साथ ले लूँ और ऐसे ही नीचे भी वन और कॉस को एक साथ ले लूँ तो क्या हो रहा है, वन माइनस कॉस और वन प्लस कॉस, इसका डायरेक्टली फॉर्मूला लग रहा है। वन प्लस कॉस थीटा क्या होता है और one minus cos theta is, यही है फॉर्मूला। तो देखिए यहाँ पे ये जो वन माइनस कॉस है ना, इसमें ये फॉर्मूला लग जाएगा, वन प्लस कॉस है उसमें वो फॉर्मूला लग जाएगा, लगाया लगाया जा सकता है, ठीक है ना। दूसरी चीज़, ये हमने रीअरेंज करके फॉर्मूला लगा दिया, इन केस हमारे दिमाग में नहीं आता, कोई बात नहीं, इसको ऐसे ही छोड़ देते हैं। साइन में जो फॉर्मूला लग रहा है साइन का लगाओ, कॉस में जो फॉर्मूला लग रहा है कॉस का फॉर्मूला लगाओ।
तो भी सॉल्व होता। जैसे कि आपको बताया, देखो रास्ते कई हैं, प्रीवियस क्वेश्चन में आपने देखा मैंने फॉर्मूले लगाए, है ना, तीनों ही फॉर्मूले लगाए, तीनों ही फॉर्मूले से आंसर आए, लेकिन एक फॉर्मूला होता है जो शॉर्टेस्ट होता है, है ना। तो ये शॉर्टेस्ट तरीका है, ये आपका प्रैक्टिस करते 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 आ जाएगा, लेकिन हाँ आप फॉर्मूला कोई भी लगा सकते हैं, ठीक है। तो अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, वन माइनस कॉस और वन प्लस कॉस फॉर्मूला लगा लेते हैं। वन माइनस कॉस इज, ये ऊपर वाली लाइन रब कर देते हैं, तो वन माइनस कॉस हो जाएगा two sine square theta by two, sine theta को लिख सकते हैं two sine theta by two cos theta by two. ऐसे ही नीचे वन प्लस कॉस को लिख सकते हैं two cos square theta by two and two sine theta by two cos theta by two. Fine. अब क्या किया जा सकता है, कॉमन ले सकते हैं, वेरी गुड। तो टू दोनों में कॉमन आ रहा है, अच्छा टू कॉमन ले लेते हैं, sine theta by two sine theta by two common आ रहा है, कॉमन ले लेते हैं, ठीक है। साइन थीटा, यहाँ पे देखिए दो बार साइन थीटा बाई टू है, एक तो मैंने कॉमन ले लिया, एक बच गया, उसको मैं लिख लेता हूँ। यहाँ पे टू और साइन थीटा बाई टू मैंने कॉमन ले लिया, बीच में प्लस का साइन था, प्लस लिख दिया, कॉस बच गया, मैंने कॉस लिख दिया, ठीक। यही काम मैं डिनोमिनेटर में करूँगा, टू कॉमन आ रहा है, मैंने टू लिख लिया, कॉस कॉमन आ रहा है यहाँ पे, साइन तो कॉमन आ नहीं रहा, तो हम लिख लेते हैं cos theta by two, cos बच रहा है इधर, बीच में प्लस का साइन, ठीक है, साइन बच रहा है इधर। देखिए कॉस प्लस साइन लिखूं या साइन प्लस कॉस लिखूं, कोई फ़र्क पड़ता है? हम्म, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो मैं एक काम करता हूँ ना, यहाँ पे ये जो कॉस थीटा बाई टू बच रहा है ना, उसको मैं यहाँ लिख देता हूँ, और यहाँ पे जो साइन थीटा बाई टू बच रहा है उसको मैं यहाँ लिख देता हूँ। कोई दिक्कत? अब देखिए ये ब्रैकेट और ये ब्रैकेट सेम हो गया, sine theta by two cos theta by two sine theta by two cos theta by two cancel हो गया, टू से टू कैंसिल हो गया, क्या बच रहा है, sine by cos, sine theta by two and upon cos theta by two. Sine by cos होता है टैन, तो मैं इसको लिख लूँगा टैन थीटा बाई टू। यही मेरा राइट हैंड साइड है, यही मुझे प्रूव करना था। ये चार क्वेश्चन है आपका होमवर्क, ठीक है। और sine two theta upon one minus cos two theta आपको कॉट थीटा प्रूव करना है, ठीक है, ये तो सिंपल है। और इस फॉर्मेट का एक क्वेश्चन कराया है आपको, ठीक है, तो ये आपको बनना चाहिए। एंड, uh, ये थर्ड और फोर्थ क्वेश्चन जो है, हाँ, cos two theta upon one plus sine two theta is tan pi by four minus theta, pi by four ध्यान रखना फोर्टी फाइव डिग्री, ठीक है। तो, uh, इस क्वेश्चन को आप ट्राई कीजिए, और नहीं भी बनता है कोई बात नहीं। अ, इसमें देखिए जैसे कि मैंने आपको बताया था द मोर कॉम्प्लिकेटेड पार्ट मुझे सॉल्व करना। अब देखिए मोर कॉम्प्लिकेटेड पार्ट तो ये है, लेकिन कॉम्प्लिकेटेड ये भी है क्योंकि यहाँ पे पाई बाय फोर आ गया, यहाँ पे पाई बाय फोर है नहीं। तो आप क्या कर सकते हो, या तो आप इसको सिंप्लीफाई करो, ठीक है, वो एक रिजल्ट आ जाएगा। इसमें टेन ए माइनस बी का फॉर्मूला जो पीछे आपने पढ़ा होगा, वो टेन ए माइनस बी का फॉर्मूला लगा के इसकी वैल्यू निकाल लो, उसके बाद देखो क्या वो वैल्यू इक्वल आ रही है। हम्म, हालांकि इससे डायरेक्टली आंसर आ सकता है लेकिन थोड़ा सा ट्रिकी है। हाँ, मैं आपको जस्ट यहाँ पे एक हिंट देता हूँ, जैसे कि साइन 90 माइनस थीटा होता है कॉस थीटा और कॉस 90 माइनस थीटा होता है साइन थीटा। ठीक है, ये रिजल्ट आप यहाँ पे यूज कर सकते हो। मोरओवर देखिए 90 है ना, पाई बाय टू, जब इसको हम हाफ करेंगे तो क्या मिल जाएगा, पाई बाय टू का हाफ कितना होगा, pi by four, pi by four ही चाहिए ना। हो सकता है कि इस यहाँ पे कॉस टू थीटा है, ठीक है, इसको आप क्या लिख सकते हो, साइन 90 माइनस थीटा, ऐसे लिख सकते हो। ऐसे लिख के फिर हो सकता है साइन थीटा, साइन थीटा का फॉर्मूला क्या होता है, two sine theta by two cos theta by two होता है ना। मैं अगर इस पूरे को थीटा मान लूं तो पूरे का मतलब pi by two minus two theta whole upon two, ठीक है ना, ऐसे कुछ करके हो सकता है आपको सॉल्व करें तो आपका आंसर आ जाए। तो ये मैंने आपको एक हिंट दिया, हाँ, इसके बेसिस पे आप ट्राई करके देखिए, हम्म, या फिर L H S is equal to R H S, L H S को अलग सॉल्व करो, यहाँ पे टेन ए माइनस बी का फॉर्मूला लगा के उसको अलग सॉल्व करो। टेन ए माइनस बी का फॉर्मूला मैं आपको बता दूं, अगर याद नहीं है तो वो होता है tan A minus tan B upon one plus tan A tan B, ठीक है। तो यहाँ पे tan A minus tan B, A को आप पाई बाय फोर और बी को आप थीटा लेके सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। तो वैसे कर लीजिए या फिर ये, जो मैंने आपको बताया 90 माइनस थीटा वाला रूल यूज़ करके आप ट्राई कीजिए।